प्रीपोजिशंस नहीं है ये, आधी अंग्रेजी है, आधी अंग्रेजी। और ये मत सोचना कि ये ऑन का मतलब के ऊपर, विद का मतलब के साथ, वही पहले जैसा पढ़ाएंगे। एकदम कमाल और फ्रेश और अनोखा टॉपिक लेकर आया हूं। ये टॉपिक आपके लिए बहुत फायदेमंद है और इससे आपकी इंग्लिश एकदम बेहतरीन हो जाएगी। और अगर आपको इंग्लिश नहीं आती ना, इसके जरिए आप बहुत सारी चीजें कर सकते हैं। मेरा नाम है सरताज, मैं हूं आपका इंग्लिश ट्रेनर, आपका इंग्लिश कोच, और आप देख रहे हैं सरताज क्लास। एक एक करके सबको सीखते हैं। सबसे पहले ऊपर लिखा हुआ है ऑन, है ना। ऑन का मतलब क्या होता है? वही के ऊपर पर ना। सुनो, ऑन एक जगह और लगता है। अगर ये किसी भी वर्ब के साथ जुड़ जाए दोस्तों, तो वहां पे ये हो जाता है लगातार काम करना, कंटिन्यू काम करना। जैसे अगर मान लो इसे कीप के साथ जोड़ दो, कीप ऑन, तो इसका मतलब हो जाता है करता रहता है। कैरी के साथ जोड़ दो, कैरी मिनाटी, सॉरी कैरी ऑन, तो इसका मतलब हो जाता है जारी रखता है। मतलब कोई भी काम जब लगातार कोई करना हो तो हमेशा ऑन का प्रयोग करेंगे, है ना। फ्रेश जानकारी, लगातार काम। जैसे, जैसे ही वह पढ़ता रहता है, वह पढ़ता रहता है, रहता है। अब इस सेंटेंस को देखिए, है ना, फिर से एक बार देखेंगे। वह, अबे यार ब्लैक आ जा यार, तू तो रुला रहा भाई तुम्हें। वह पढ़ता रहता है, वह पढ़ता रहता है। अब इस सेंटेंस को गौर से देखिए दोस्तों, इस सेंटेंस के अंदर साफ पता चल रहा है कि कोई काम कंटिन्यू हो रहा है, पता चल रहा है बेटा। तो यहां पे कोई सेंटेंस बने ना बने ये पता चल गया, इसमें ऑन लगेगा क्योंकि कंटिन्यू लगातार वर्क है। <coughs> सो, वह पढ़ता रहता है, कैसे बनाने वाले हैं हम लोग? सिंपल, ही कीप्स, अब देखिए ऑन आएगा, on reading, he keeps on reading. कितना सिंपल। ऐसे वो खेलता रहता है, पढ़ता रहता है, या उसने चा-, पढ़ना चालू रखा, कैरीड ऑन, कैरी ऑन, ये ऑन वो ऑन, जारी रखना। अगला आता है टू। टू का मतलब होता है किसी को कोई चीज देना, सामान देना। लेकिन देखिए टू का अनोखा मतलब, टू का अनोखा मतलब है कुछ करना, कुछ करना। अब आप सोचिए, कोई काम सोचिए जिसे करना हो, पढ़ना, खेलना, सोना, खाना, पीना, है ना, आना, आना, जाना, जाना, खाना, खाना, पीना, मतलब कुछ भी हो, इसके साथ आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा दीजिए, हो गया। जैसे, जैसे बोलना, बोलना, ये हो गया। तो कैसे बोलेंगे बोलना को? टू स्पीक, देखो टू लग गया, कितना आसान। अब आप इसे बढ़ा दो, आसान है बोलना, आसान है, तो कैसे? To speak is easy, is easy. ये देखो, कार चलाना, कोई काम करना है ना, टू ड्राइव अ कार। अंग्रेजी बोलना, टू स्पीक इंग्लिश। सोना, टू स्लीप। खाना पकाना, टू कुक द फूड। कितना सिंपल है कोई काम करना। आगे देखोगे एट, I am sorry, eight का मतलब होता है किसी काम में, यानी जब कोई इंसान किसी काम में घुस जाए, जैसे मैं मैं जो है क्या नाम है आ, किसी काम में मैं मैं एडिटिंग पर हूँ भाई अभी अभी मैं काम कर रहा हूँ। भाई मैं अभी रुक जा अभी मैं फ़ोन पर हूँ। भाई अभी रुक जा मैं कपड़े धोने में लगा हूँ। सो कोई किसी काम में जब हो सो वहाँ पे एट लगाएँगे। जैसे किसी काम में लगा देते हैं जैसे वह वह पौधों को पौधों पहले पौधा लिखना सीख लूँ मैं। वह पौधों पौधों नहीं लिख दिया? अरे यार ना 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 ऐसा नहीं है। मैं पौ, हाँ सही है। पौधों को पानी देने पर हूँ, है ना? यानी अगर मैं इसे सही से लिखता है यानी कि मेरा काम है पौधों को पानी देना, यानी मैं पौधों को पानी देने के काम पर लगाऊँ तो मैं क्या हूँ, इस वर्क में हूँ, है ना? तो यहाँ पे एट लगाएँगे। So I am at watering the plants watering the plants लो जी, कितना इजी है। ये देखो तो किसी भी काम पर है, जैसे right now I am at teaching मैं पढ़ाने पे हूँ भाई साहब, अभी तो मैं पढ़ाना पे हूँ, अभी बाद में बात करेंगे। तो कोई किसी काम पर हो फ्रॉम फ्रॉम इसका मतलब हम सोचते थे से, जैसे दिल्ली से आ रहा है, मुंबई से आ रहा है, ये तो है ही, वो प्रीपोजिशनल मतलब है। लेकिन मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ किसी चीज़ से दूर होने के लिए। जैसे अब मैं तुम्हारी ज़िंदगी से दूर हो रहा हूँ, मैं इस घर से दूर हो रहा हूँ, मैं दिल्ली से दूर हो रहा हूँ, सो दूर होना फ्रॉम है ना। जैसे मैं मैं घर से दूर जा रहा हूँ, घर से दूर, आ गया दूर, जा रहा हूँ। तो कैसे बनाने वाले हैं दोस्तों, मैं घर से दूर जा रहा हूँ, I am going away, I am going away, है ना। अब इस सेंटेंस में फ्रॉम आएगा ही आएगा, क्योंकि दूर आ गया तो फ्रॉम आएगा, किसी से दूर होना, from the, from home, I am going away from home, इस तरीके से। अब दोस्तों अगला वाला आता है इसके बाद फॉर। अब फॉर का मतलब क्या होता है? फॉर का मतलब होता है किसी के लिए, तुम्हारे लिए, फॉर you, पापा के लिए फूल लाया हूँ, मम्मी के लिए ये खरीदा है, फॉर। लेकिन इसका एक और मतलब होता है और वो होता है किसी का। जैसे मैं किसी का इंतजार कर रहा हूँ, मैं किसी का जो है किसी का जो, जो है फोन चला रहा हूँ, I am using a phone for someone, ठीक है, यानी किसी के लिए, किसी का। तो यहाँ पे फॉर का यूज करेंगे, जैसे किसी का, किसी की, किसी के लिए, या किसी का खाली, किसी के। जैसे मैं उसका, देखिए का लग गया किसी का, उसका इंतजार कर रहा हूँ, इंतजार कर रहा हूँ। तो कैसे बोलने वाले दोस्तों हम इसे, I am waiting, यानी हो गया मैं इंतजार कर रहा हूँ, I am waiting. अब ये यहाँ पे खत्म हो सकता था ना, I am waiting him, मैं उसका इंतजार, लेकिन का लग गया किसी का, तो यहाँ पे फोर लगाएँगे, I am waiting for him, ऐसे। वरना हमें अगर ये चीज नहीं पता होती कि वेट के साथ फोर लगाते हैं तो हम लगाते ही नहीं कभी, हम तो वेट में खत्म कर देते हैं, I am waiting, मैं इंतजार कर रहा हूँ, लेकिन किसी का फोर। अच्छा दोस्तों अगला वाला आता है बाय। अब बाय का मतलब होता है द्वारा, है ना, लेकिन इसका एक कमाल का मतलब समझिए, इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं कोई चीज हासिल करने के लिए, कोई चीज हासिल करने के लिए। जैसे यार मुझे मुझे कंप्यूटर मिल गया, है ना, मुझे कंप्यूटर मिल गया, या, या ये यानी ये चीज हासिल हो गई। अरे भाई उसकी तो जॉब लग गई, यानी उसको ये चीज हासिल हो गई। तो जब किसी को कोई चीज हासिल हो जाए तो बाय लगाते हैं। जैसे मुझे मुझे खजाना मिल गया, या मुझे पैसे मिल गए, मुझे पैसे मिल गए। अब देखिए इसे ऐसे बना सकते हैं ना, I got money, है ना, लेकिन वो होता है बड़े आराम से मिल जाना, लेकिन कोई चीज बड़ी मुश्किल से या किसी बहुत मेहनत करके हासिल करना, हाथ लग जाना एक तरीके से, तो बाय लगाएँगे, याद ध्यान रखिएगा। फिर उसमें ये नहीं लगाएँगे I got a job, so मुझे पैसे मिल गए, I got money, नहीं, कैसे, I came by, I came by money, I came by money. ये देखिए इस तरीके से मेरे हाथ पैसे लग गए या मुझे पैसे मिल गए। इसी तरीके से you will be, you will get by, get के साथ भी लगा सकते हैं, गेट बाय जॉब, आपकी एक नौकरी लग जाएगी। सो बाय मतलब कोई चीज हासिल हो जाना, विद लिखेंगे, विद, विद का यूज होता है दोस्तों पाकर, यानी किसी को, ये भी वही बाय की तरह हासिल कर कर। जैसे मैं मोबाइल पाकर बहुत खुश हूं, है ना, मैं तुम्हें पाकर बहुत खुश हूं, या मैं या मैं इस कंप्यूटर को पाकर बड़ा दुखी हो गया हूं। सो मैं, मैं तुम्हें पाकर, तुम्हें पाकर खुश हूं। गौर से देखेंगे दोस्तों, खुश हूं तो कैसे बोलेंगे, I am happy with you, I am happy with you. तो यहाँ विद का ट्रांसलेशन ये तो बैठा है कि मैं तुम्हारे साथ खुश हूं, लेकिन इस विद का अर्थ खाली के साथ नहीं, तुम्हें पाकर खुश हूं, ये भी बैठता है। तो इसलिए ध्यान रखेंगे कि विद का मतलब खाली ये नहीं है कि तुम्हारे साथ। अब दोस्तों देखेंगे अगेंस्ट, क्या मतलब लगता है इसका, इसका मतलब लगता है खिलाफ, यानी उसके अगेंस्ट चला गया, उसके खिलाफ हो गया। लेकिन इसका एक कमाल का अर्थ बैठता है दोस्तों, और वो है टेक लगाना, ऐसे किसी चीज से टेक लगा देना। तो आप कहीं खड़े हैं, बैठे हैं, लेटे हैं, कोई सामान रखा है, कोई सामान खड़ा किया है, सामान लिटाया है, अगर उसमें अगेंस्ट लगा देंगे तो हो जाएगा टिका दिया है, टिका दिया, ठीक है। जैसे मैंने, देखिए मैं सेंटेंस ही बना देता हूं, मैंने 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 क्या क्या करें, मैंने मैंने बाइक, हाँ बाइक दीवार से टिका दी, दीवार से टिका दी, यानी दीवार से टिका कर खड़ी कर दी। So I I stood the bike. अब देखिए स्टैंड का मतलब होता है खड़े करना या खड़े होना, तो स्टूड, स्टूड कर दी, खड़ी कर दी। I stood the bike, the bike against the wall, against है ना, अगेंस्ट the wall, देखिए वॉल के सहारे। ऐसे मैं कहता हूं हाँ भाई टेक लगा के मत खड़े हो, don't stand against the wall. हाँ भाई खंबे से टेक लगा के मत खड़े हो यार, don't stand against the pole, है ना, पोल मतलब खंबा। तो इस तरीके से किसी भी चीज को आप जो है टेक लगाने की बात कर रहे हैं, in that sense you can use against. Now the best part is in, और इसके बाद मैं आपको देने वाला हूं एक छोटा सा सेंटेंस जो आपको खुद बनाना है अपनी मेहनत से, बनाना जरूर क्योंकि मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, लेकिन पहले मैं ये बता देता हूं। इन, इसका मतलब सुनेंगे दोस्तों, इनका मतलब होता है इन्वॉल्व होना, किसी चीज में घुस जाना, उस वहां पर इन लगाते हैं। जैसे मैं पढ़ने में लगा हुआ हूं, है ना? अरे वो तो बिज़नेस में लग गया भाई साहब। यानी आप किस चीज़ में सब पढ़ाई में है। तो किसी चीज़ में जब हम इन्वॉल्व हो जाते हैं सो इन लगाते हैं। जैसे मैं कर देता हूँ, वह वह पढ़ने में पढ़ने में लगा हुआ है, लगा हुआ है। इसके बाद सेंटेंस देने वाला हूँ दोस्तों, जो खुद बनाना है आपको, ठीक है ना? सो कैसे बोलेंगे आप बहुत होनहार हैं, यहाँ तक आ गए। ही is busy किसमें? इन इन रीडिंग रीडिंग माने किसी चीज़ को पढ़ने में और स्टडिंग भी कर सकते हैं, पढ़ाई करने में। So is busy in busy है भैया, कभी बाई समझ लो B U S Y B U S Y ठीक है ना? तो he is busy in reading वो बिज़ी है रीडिंग में। या फिर किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व है, वहाँ पर वो लगा हुआ है तो वहाँ पे हम इनका यूज़ करेंगे। एक बार इन सभी प्रीपोजिशंस को गौर से देखेंगे। ऑन का यूज़ कोई काम लगातार करना, टू कुछ करना, एट किसी काम में होना, फ्रॉम मतलब दूर होना किसी चीज़ से और दूर जाना, या फिर फॉर किसी का यानी किसी का, बाय का मतलब कोई चीज़ हासिल करना, विद पाकर, अगेंस्ट टेक लगाकर, और इन किसी चीज़ में इन्वॉल्व होना। अब आप।